Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं कोल इंडिया के बारे में, जो कि हमारे मेंबर्स ने ही रिक्वेस्ट किया है। तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स एनालिसिस के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के डेली फ्री लर्निंग ट्रेड्स वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, short term long term stocks मिल जाएंगे, तो ये जाकर आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम अभी स्टॉक की बात करते हैं तो स्टॉक कंटिन्यू फॉल कर रहा है, जो कि मैंने टॉप से ऑलरेडी आपको सेलिंग के लिए दिया था। सेकंड टाइम I think यहाँ कहीं पर शेयर किया है, और then फिर मैंने आपको यहाँ पर भी एक वीडियो I think अभी शेयर किया था कुछ दिन पहले। फिलहाल अभी हम फोर टेन के आसपास के लेवल्स पर ट्रेड कर रहे हैं। यहाँ से अगर ब्रेकडाउन आता है तो आप करीब यहाँ पर थ्री एट्टी के लेवल तक अभी मिनिमम जा सकते हो, जो कि इसका एग्जैक्टली बेस भी होगा। यहाँ पर एक बेस हम हिट कर चुके हैं और ये पूरे रेंज का अगर आप बेस लेवल देखोगे थ्री एट्टी है। थ्री एट्टी एक ऐसा लेवल है जो ब्रेकडाउन अगर हम करते हैं ना तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा रेंज ओपन होकर आएगा डाउन साइड के लिए। मतलब अगर हम लंबे आ, समय की बात करते हैं, एक बड़े टाइम फ्रेम की अगर हम बात करते हैं, जैसे अगर हम वीकली चार्ट ओपन कर लेना तो वीकली चार्ट में जब आप देखोगे ना तो आपको दिखेगा कि ये इसका शायद टॉप है। मतलब एक तरीके से अगर हम एक पूरे बॉडी का स्ट्रक्चर बनाने के लिए जाएंगे ना तो उसका हेड टाइप आपको ये दिखाई देगा, ठीक है। तो ये पूरा बॉडी है इसका और ये पूरा इसका अभी हेड आपको दिख रहा है। तो मतलब अगर मैं अभी भी इसको ये बोलूँ कि इसके टॉप पर ही हम ट्रेड कर रहे हैं स्टॉक के, तो गलत नहीं होगा। और ये उस टॉप का ब्रेकडाउन बनेगा, 380 जो लेवल होगा उस टॉप का ब्रेकडाउन बनेगा, क्योंकि इसके बाद आप अगर लेवल जान लेवल आइडेंटिफाई करने के लिए जाओगे ना तो आपको 200 का लेवल दिख रहा है, ठीक है। और जो जिनको प्राइजेशन समझ में नहीं आता है उनके लिए मैं बता दूं कि 200 लेवल दिखने का मतलब ये नहीं 200 तक आ जाएगा। 200 दिखने का मतलब ये है यहाँ पे कि इसका जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था या जो रेजिस्टेंस या सपोर्ट का लेवल था वो 200 का लेवल था। 200 के बाद से डायरेक्टली मूव किया है। तो अगर हम कहीं पर एक अच्छे सपोर्ट की बात करें, अच्छे रेजिस्टेंस की बात करें तो वो बहुत दूर है इससे। मतलब कि अगर यहाँ से ब्रेकडाउन हुआ तो एक बड़ा ब्रेकडाउन हो सकता है, मतलब ये 10%, 15%, 20% एक फ्लो में जा सकता है। 200 तक डायरेक्टली नहीं आएगा, बट यहाँ से जो मोमेंटम होगा ना वो थोड़ा सा शार्प मोमेंटम में होगा। तो ये 10%, 20% या 25% जितना भी इसको फॉल करना है वो मोमेंटम थोड़ा सा यहाँ पर क्विक हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा कि 380 अगर हम ब्रेकडाउन करते हैं तो शॉर्ट टर्म के लिए कैरी फॉरवर्ड करना अपनी पोजीशंस को बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है हमारे लिए, बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। अलर्ट कर रहा हूँ, डरा नहीं रहा हूँ, ये नहीं बोल रहा हूँ कि 200 के लेवल पर आ जाएगा, कि 150 चला जाएगा, कि 100 चला जाएगा, बट मैं आपको लेवल दिखा रहा हूँ कि इसका जो इंपॉर्टेंट लेवल इसके पहले रहा है वो ये वाला रेंज है। इसके बीच में अगर आप देखो ये वन वे मोमेंटम है, तो जहाँ पर वन वे मोमेंटम होता है ना वहाँ पर आप ज़्यादा कन्फर्मेशन के साथ फिर कुछ कह नहीं सकते। फिर आपको छोटे छोटे लेवल निकालने पड़ेंगे, जैसे यहाँ पर ये सपोर्ट बन जाएगा, इसी के ऊपर का रेजिस्टेंस बन जाएगा, तो ये एक पूरा रेंज हो जाएगा इस तरीके से। तो ये लेवल्स तो वहाँ पर निकल आएंगे और ये काम भी करेंगे सपोर्ट की तरह। लेकिन पॉइंट ये है कि अगर आप वीकली चार्ट पर देखोगे ना तो आपको दिखेगा कि एक पूरा रैली था यहाँ पे, तो वो रैली कहीं ना कहीं फिर इसको अभी के टाइम में नेगेटिव साइड पर ज़्यादा इम्पैक्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो अभी तक जो मोमेंटम आप देख रहे हो वो बहुत स्लो मोमेंटम है, कहने का मतलब मेरा ये है 380 आप ब्रेकडाउन करोगे तो यही मोमेंटम आपको फिर और शार्प सेलिंग में दिख सकता है। तो अलर्ट रहिए यहाँ पर, स्टॉक अभी करंट पोजीशन में नेगेटिव है, कंटिन्यू नेगेटिव आ रहा है। अगर आप प्राइस भी देखते हो तो जब तक ये पॉजिटिव प्राइस में चेंज नहीं होता है तब तक कम से कम इससे दूर रहिए। जब एक रिवर्सल आपको दिखाता है तब हम यहाँ पर बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं और फिर इसको हम कंटिन्यू कर सकते हैं। ये जो मैंने रेंज लगा कर दिया है, पहले भी अलर्ट किया था, अभी भी अलर्ट कर रहा हूँ, इस रेंज के ऊपर मत जाना। जो फ्लैट रेंज बनेगा, जैसे ये वाला फ्लैट रेंज हुआ, ये रेंज हुआ, ये रेंज हुआ, इनके ब्रेकआउट के बाद बाइंग के लिए प्लान करिएगा जब भी आपको रिवर्सल दिखता है, ठीक है। तो वहां से आपको चांसेस ज़्यादा रहेगा कि एक अच्छा मोमेंटम मिल सकता है। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। Video पसंद आता है तो Video को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.